जब तक मैं घर नहीं पहुत जाती ना तब तक मैं मम्मी से मुझे इतनी सारी बाते से मुझे को मिल जाती है जो मुझे बिल्कु अच्छी नहीं लगती है केटियम क्यों नहीं लिया आपने ड्यूक टू अंड्रेट ड्यूक 125 ये सब इसके आज पास में आती है इन फ्यूचर जब भी इस बाइक से अपडेट करना पड़े तो किस बाइक के पर जाना परसंद करो गया हेलो दोस्तियार मैं आफ सरी का वीर जी आदी राओ और मैं पूरी राइडर फैमिली का श्रागत करता हूं आज एक नई वीडियो के अंदर ये वीडियो काफे जादा इस्पेसल रहने वाली अपने चैनल के लिए आपको थोड़ा सा देखके अलग लगेगा आज वहती यूनिक कंटेंट के ओपर वीडियो लेक्के आया हूं मैं और ये एक ओनरस्प रिव्यू की वीडियो रहने वाली है इस चीज़ आपको बता दो चैनल के अंदर अब नई प्लेइलिस्ट करेट कर दूगा जिसके अंदर ओनरस्प रिव्यू के आपको शारी वीडियो मिल जाए करेगी वहाँ पे इसके साथ एक चीज़ आपको बताना चाहूंगा इस वीडियो में इस्पेसल ये है कि एक तो की वारे में जानेंगे कि आखिर नोने क्यों लिया ऌए क्या रीजन है क्या छीजिज उनको परसंद आती है क्या नहीं है क्या मैंटनेंस है हर एक चीज़ खोट-खोट के निकालेंगे तो एक बर आप उनको भुलाना चाहूंगा एकपर नाम बता और क्या करते हो यह चीज इस वात प्रिखहां कि आपने अपने परशेज कीती कितना ताइम होगी कितना परशेज कीती इस बाइक को खरीदे में मुझे एक साल हो चुका है कमप्लीट एंड ओन रोड यह मुझे 1,70,000 की पड़ी थी एक लाग सत्रहजार रुपय की ओन रोड मिली थी उसके साथ ही कितने क्लोटर आपने चला लिया यह अभी तक साड़े-चार हजार किलोमेटर यह चल चुकिया है फ्री सर्विस के अंदर अराउंड साड़े साथ सो रुपय लगता है और इसमें लेबर कॉस्स निया बाकी सारी चीज उसके अंदर आज आती है अब जो पेड सर्विस के लिए मैंने पूछा था उन से तो उन्होंने मुझे ऐसे बोला कि टू हंड़े से थ्री हंड़े करके पिन कर देंगे जब भी इसकी पेड सर्विस होगी नेक्स टाइम इसके राती अगली चाहिए मैंसे पूछना जाता हूं कि आर आपने यही वाइक क्योंकि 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 एक काफी अच्छी ब्रैंड इंडिया में बहुत नाम है उसका और लोग वह जादा पसंद क कर रहे है आई नो मुझे पता है कि आप लोग काफी जादा पसंद करते हो तो इस वाज़े से मैं पूछना चाहरा हूं कि क्यों नहीं लिए आपने ड्यूक टू अंट्रैट ड्यूक यह सब इसके आजपास में आती है मैंने पहले तो ड्यूक लेना का ही सोचा था क्योंकि इसके ड्यूक मुझे काफी अच्छी लगती थी बट उस तब में को खरीदने का टाइम आया तो उस टाइम पर यह बाइक लॉंच हुई ही थी और मुझे पता भी था इसके बार में इसके बार में थोड़ा सा जाना करा इसके लूक्स वगरा देखे और पहली नजर में पस सब्सक्राइब करें पर कुछ और भी कोई चीज होगी जो आपको इसमें जादा अच्छी लेगा मैंने एक चीज और वी सोची कि जैसे ड्यूक की पॉपुलरिटी बहुत ज्यादा है इंडिया के अंदा है और जब मैंने इस बाइक को देखा ना तो मुझे ऐसा लगा कि यह बाइक भी मुझे मने एक नजर में ऐसे प्यार सा हो गया इससे तो इसलिए मैंने इस बाइक को चुना वैसा होता है कुछ लोगों के साथ ऐसा होता है कि उनको यूनिक बाइक ज्यादा परसंद आती है कर मिर को भी मैं एक चीज आपको बोलना जाता हूं यहां पे बहुत सारे लोगे जिनको परसंद आया है लेकिन इसपेसली मुझे काफी जादा परसंद आयती हो वाइक कॉफी यूनिक है और देखने में काफी अट्रेक्टिव लगती है तो कुछ ऐसा यह इनका भी और लुक से इनका कहने का मतलब मैं एक पूछना जा रहा हूं की ट् मैलेज क्या देती है मैलेज यह आराउंड 45-50 तक का मैलेज यह मुझे दे देती है एंड हाइवे पर जाते तो 50 से अब हो जाता है तो 50 से नीचे नीचे तक रहता है यहां पर पूछना चाहूंगा की आरान 5 अपने सेग्मेंट में पर्समेंस को लेके बहुत ही ज्यादा बाइक और सब लोग पसंद भी करते हैं और उसी बाइक का इंजन इसके अंदर यूज किया है तो मैं आपका चाहता हूं कि आपको पर्समेंस कैसी लगी है अर बाइक की ब्रेकिंग कैसी है इन सब चीजों को थोड़ा सा बता हो यार इसकी पिक अप और ब्रेक अप दोनों को मिलता है सेवं था इसे अर्पी में को करने के बाद में और इसकी आफाथ में भी काफी अच्छा मलब काफी है यह किछ सच में है बाइक में फील होती है 7-1 यूज में पू leaf को चलाते सीटी में रायट करते हैं तो नॉर्मल्ल् ये खुति सब्सक्रा काफी अच्छी कि अगर आप सेटी में चला रहे हो तो टॉप ना टॉप गियर में भी आप लो स्पीड पे स्मूथ ली इना चला सकते हो भाइक को कोई भी नौकिंग साउंड या फिर वाइब्रेशन इसमें नहीं होता है प्यार अब एक चीज इस तेसल में आप से पूछना गया कोई ऐसा टाइम निकाला तो आज तक है वैसे तो मेरे लिए सबसे सबसे अच्छा ताइंग तो जब भी था जब यह मेरे पास में फर्स टाइम के मैं इसको घर लेकर आई थी ना वह तैंग तो पिलकुल है ना अलब क्या कर सकते कंपेर नहीं कर सकती अभी तक मैं क्य कि फर्स बाइक है यह मेरी और मैं खुद चलाओंगे इसको वह जो खुशी थी मेरी वह बिल्कुल कंपेरेबल नहीं है मेरी अभी नाइंटीन एर्स है मैं इसका मतलब आपने एक साल पहले ले ली ती जब 18 आपने अपने कंपलेट की तो 18 साल के बाद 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 ले ले इस बाइक में यह चीज क्यों है यह नहीं होनी चाहिए कुछ ऐसी चीज जो आपको बुरी लगती वाइक के अंदर वैसे तो इसके लूकिंग और बढ़ जाती इसके लूक्स में काफी ज्यादा अच्छी लूकिंग माला लूकिंग काफी इंक्रीज हो जाती है और कुछ यह कुछ ऐसा मैंपॉंट नहीं है इसके लूकिंग पेफेक डालता है लेकिंग कोई बड़ा इफेक नहीं डाल रहा है इसके अलावा में एक टाइम यह जब मैं को यह बिलकुल पसंद नहीं आया थी एक्शली इसके उपर गुसा नहीं आया था वह तापता जब मैं अपन नहीं उनको पीछे बाल जो सीट पर बैटन में कमफर्ट नहीं लगता है उनको लगता है कि मैं उनको गिरा दूंगी और एक चीजी यह बताओ कि आपने अभी तक लोंग राइट कितनी लंबी किया अभी तक मैंने 200 किलोमेटर्स तक ही करी है यहां से आना जाना दोनों मिल आपने चलाया भी पीछे बैठे थे आप तो कमफर्ट कैसा लगाता मिला राइडर के जब चलाते टाइम ज्यादे कमफर्ट फील कर रहे थी आगे वाली सीट का पर चलाते ताइम कमफर्ट मिलता है आपको पूरा-पूरा पूरा पीछे बैटने में दिक्कत आती है यहां पर काफी सारी चीज़े बाइक के बारे में पूछ लिए मैंने इन से बहुत सारी चीज़े खौद-खौद के निकालने की कोशिच की जितने में से निकल पाई है और बागी एक चीज मेरे को और पूछनी लास्ट में कि इन फ्यूचर जब भी इस बाइक से पर अपने चैनल के वीडियो आई है एस तीए और वी वीडियो काफी सारे आने वाली है और आप चाहते हो कि आपने कोई नई बाइक लिया नई कार लिया फिर आपके पास कोई ऐसी पुरानी बाइक या कार है जिससे कि आप लोगों को सजेस्ट करना चाहते हो कि मेरी कार या फिर मेरी बाइक में कुछ ऐसी चीज है जो कि मेरे को अच्छी लगती है और मैं आपको suggest करना चाता हूँ कि आप इसे purchase करो तो उसके लिए आप मेरे को ज़रू contact कर सकते हो मेरी email मैंने नीचे डाल रखी है उसके साथ Instagram भी मेरे को message कर सकते हो या फिर कोई ऐसी चीज है आपके पास कोई ऐसी bike car है जो कि आप suggest करना नहीं चाते है आप उसे काफी परेशान हो तो इन सब चीजों के बारे में हमने ये चीज शुरू किया ताकि हम लोगों को आपकी आवाज पहुचाए शके और इक चीज और बता दू कि आप लड़की काफी मेनद करती हाड़ वर्किंग है तो इनका चैनल जरू पर विजिट करना अगर आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करना वड़ना आर आपकी इच्छा कोई जवर्दस्ति नहीं है आपसे ज़्यादा हो गया शोरी तो यार यह सब नया चैनल नया इस्टार टू अपनी चैनल पर और मैं चाहता हूं कि आप इसे सपोर्ट क ना बागी मिलते नेक्स्ट वीडियो में इस्ट वीडियो में यही था अपने ध्यान रोको अपने मस्त रहो खुस रहो टाटा बाई बाई टेक क्या